जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिजन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्च भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तों हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes एप देखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तों इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे ठीक है अब Install करेंगे तो बहां पर आपको Number मांगेगा Gmail Number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप Register करके आँगे बढ़ेंगे कि इन कभियों में कौन सा कभी अस्ट शाप से सम्मंदित नहीं है क्यानि की प्रश्न किर्मांक 121 121 का आंसर आपको चैन कर लेना है उत्तर क्या हो जाएगा इन कभियों में कौन सा कभी अस्ट शाप के बारे में तो सभी लोग जानते की नहीं जानते मुलिसर अस्ट शाप के बारे में तो जानते हैं ठीक है तो 121 इन कभियों में कौन सा कभी अच्छाप से संबंद नहीं है उत्तर हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा कुम्भन दास तो है सूर्दास हैं, क्यश्न दास हैं, लेकिन कौन नहीं है केस अधास, ये दास का चकर कन्फ्यूज कर देता है सभी लोगों को और यहाँ छीत स्वामी अगर दिया होता, तो सब लोग छीत स्वामी जिनने नहीं पढ़ाता लगा देते लेकिन कनिफ्यूज नहीं होना, केस अधास अच्छाप कभियों में सामिल लई है ये बही केस अधास हैं दोस्तों, जिनने रीती काल का प्रवर्टक माना जाता है याद रख लेना, ये बही केस अधास हैं जिनकी रचना राम चंद्री का राम चंद्री का जिसे छंदों का जयब घर कहा जाता है कि बही के सवदास हैं दोस्तो जिनकी रचना विज्ञान गीता है ना रसिक प्रिया और कभी प्रिया मानी जाती हैं कभी प्रिया इनका अलंकार गरंत माना जाता है रसिक प्रिया इनका रस गरंत माना जाता है और लक्षन गरंत माना जाती हैं ये भी आपको याद रख लिना और अंगला क्वेस्चन आपकी स्क्रीन पर है तुलिसीदास करत बिने पत्रीका की रचना किस भासा में की गई है प्रश्न क्रमा के 122 का उत्तर आपको चैन कर लिना है अब दी में खड़ी बोली हिंदी ब्रज भासा या फिर मैथली में तो उत्तर क्या हो जाएगा विजय जी उत्तर बताना 122 का बिन्य पत्रिका की रचना किस भासा में की गई है तो अपन ने पढ़ा था तुलसी दास को मैंने कई बार आपको बताया है कि तुलसी दास की 12 प्रमाले के रचनाओं मेंसे आपने पता हुगा कि जिन में राम और मंगल आए वो अबदी की और जिन में राम और मंगल आए वो ब्रजभासा की है ना तो बिलकुल सरल हो जाता है बोलिस तर बिनेपत्रिका की बात करोगे तो बिनेपत्रिका ब्रजभासा में है ब्रजभासा और सी नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाएगा और आपको पता है कि रीती काल भक्ती काल में ब्रज भासा अपने काब के रूप में चरम सीमा पर थी दोस्तों वो तो इसकी दम तूट गया कब जबे पहुंची आधुनिक काल में दुवेदी युग जैसे काल में महाभी फिरसा दुवेदी ने हिंदी को समर्तन दिया खड़ी बोली को है ना तब इसका दम घुटने लगा ब्रज भासा का और काब की भासा बन गई कौन खड़ी बोली है ना तो यहां पर ब्रज भासा आपका बिलकुस सही हो जाएगा और अंगला कोस्चन है के सव दास की किस रचना की गणना लक्चन गरंत की अंत्रगत की लक्चन गरंत बताना लक्चन गरंत है ना लक्चन गरंत बताओ सभी लोग धरमेंद्र जी के सव दास की किस रचना की गणना लक्चन गरंतों में लक्चन गरंत आपने पत पड़ा होगा कि रीती काल में लक्चन गरंत लिखे गए जिन में दोस्तों संस्कृत की रीती को अथावत अपनाया गया है ना वो कहलाते लक्षण ग्रंत है जिनमें अलंकार रस आदी का उचित बरणन उचित दोस्तों समावेश किया गया वो कहलाते रीती ग्रंत लक्षण ग्रंत है है ना केसा उदास की किस रचना की गढ़ना लक्षण ग्रंतों में की जाती है और प्र प्रिया के सौदास का अलंकार ग्रंथ है और दोस्तों कभी प्रिया यानि की डी नंबर कभी प्रिया यानि की डी नंबर ये से लक्षन ग्रंथ माना जाता है और डी नंबर जिन्वा ने चैन किया उनका आंसर बिलकुल सही है है ना उनका बिलकुल सही आंसर है डी नंबर वे परीसर चाहे 252 वैशनों की पारता की बात कर लो, चाहे 84 वैशनों की बारता कर लो, हिंदी सहित के इतिहास लेकृन की सरोत माने जाते हैं, 84 बैशनाओं की बारता 252 बैशनाओं की बारता भक्तमाल हैना ये दोस्तो हिंदी साहित के इतिहास लेकन के स्रोत माने जाते हैं जब हिंदी साहित का इतिहास लिखा गया सबसे पहले गारसादा तासी ने प्रियास किया दोस्तो हैना इस्तवार दाला लेती तो एंदू इंद पुसरोत की आधार पर की बुसरोत कौन कौन से थे तो अपन पढ़ते हैं 252 वैसलों की बारता है ना 84 वैसलों की बारता भक्तमाल इनको पढ़ लेते हैं और 84 वैसलों की बारता की जो लेकक हैं वो मान जाते गोकुलाथ कौन मान जाते हैं गोकुलाथ यानि कि आपका उत्तर हो जाएगा विकल्प नमबर आनमबर बिलकुल सभी हो जाएगा आनमबर आपका बिलकुल सभी हो जाएगा बरबे रामायर किसी रचना है बहुत बड़ी प्रसम है दोस्तों बरबे रामायर क्यानी कि 125 का अंसर 205 का उत्र बताut मैंने आपसे पूचा है कि राम चरित मानस किसने लिखी, बोली सर राम चरित मानस लिखी किसने, तुलिस्टी दास ने, अब राम चरित मानस अगर इन्होंने लिखी है, तो इन्होंने बार बार रामाण पड़ी होगी कि नहीं पड़ी होगी, जल्दी बताओ, बोली सर अगर इन्होंने रामचेत मानस लिखी अगर नहीं लिखी ही है इन्होंने रामचेत मानस लिखी है तो इन्होंने बार-बार रामाण पड़ी होगी और बार-बार पड़ी तो बरबे रामाण यानी बार-बार रामाण किसने पड़ी उलिसर तुलिसी दास ने हैना याद रख लेना इन्होंने राम चैत्मानस की रचना की और राम चैत्मानस की रचना दोस्तों इन्होंने कर दी तो इन्होंने बार बार रामायन पड़ी तुर्शी रास जी ने है ना आपको पता होगा रतना बली ने कही दिया कि इतनी भक्ती स्री राम के चरणों में लगाओगे इतना प्र ग्रशन की सरस्की नाओ का वर्नन करने वाला वताना है उत्तर क्या हो जाएगा 126 का अंसर चैन करना है सभी लोग चैन करेंगे उत्तर क्या होगा ग्रशन की काब्या गोसवामी कहां डाउट है आपको ग्रशन की सरस्की नाओ का वर्नन करने वाला प्रख्यात ग्रंत कौन सा है 126 और 126 में आपका उत्तर हो जाएगा ग्रशन की सरस्की नाओ का वर्नन करने वाला जो ग्रंत है वो ग्रंत का नाम क्या है वो गरंथ का नाम क्या है सरस्क्रिनाओं का बरनन करने बाला जो गरंथ है वो दोस्तों गरंथ है कौनसा गीत गोबिंद है कौनसा गरंथ है गीत गोबिंद है यानि की बी नंबर गीत गोबिंद है इसको याद रखते ना यह जैदेव की किर्थी मानी जाती है एक रचना गीत गोबिंद तो बोले सरेन में अंतर क्या है इसको यात कैसे करेंगी राग गोबिंद और गीत गोबिंद में कई बार कनफ्यूज होते हैं तो मैंने कहा कि गीत गोबिंद के गाते हैं तो जय बोलते हैं और राग किया था गोबिंद से किसने मीरावाई ने राग किया था तो राग गोबिंद मीरा बाई, गीत गोबिंद जैदेओ, क्रश्न की सरस्की नाव का बरनन मिलता है किसमें? गीत गोबिंद जैदेओ की किरती है, सूर्दास के संबंद में जानकारी का अधार गरंत मुक्तह कौनसा है? सूर्दास के संबंद में बताना है, सूर्दास बासल के चितेरे कभी कहे जाते हैं और 127 का उत्तर हमें बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा? एक क्वेस्चन पढ़ भी लिया था, हैना रमेश पांडे जी, उत्तर क्या होगा? उत्तर क्या होगा? सभी लोग चैन करेंगे और सूर्दास के संबंद में जानकारी का अधार जो गरंत है, वो अपन ने पढ़ दिया, पढ़ दिया किसने? सौनु सिंग जी, प्रश्चन किरमा के 127 और 127 का अंसर हो जाएगा, बा, यानि की 84 बैसलों की बारता और 20 नमबर आ आपको पता है, रामचंद्र सुकले ने, रामचंद्र सुकले जो प्रभावित थे, सबसे जाना प्रभावित थे, रामचंद्र मानस से, हैना, कौन रामचंद्र सुकले उन्होंने भी कहा था कि तुलशी दास फैवरेट कभी है, हैना, रामचंद्र मानस से प्रभावित थ तुर्शी दास एज रामचन सुकल जी आपको पता होगा कि रामचन सुकल जी ने ठेका लेग रहा खाता जब हिंदी सायत बोले सर हिंदी सायत पड़ो तो रामचन सुकल को बाजू में बठालो पता नहीं कौन सा कथन बोलने है ना तो यहाँ पर आपको बताना नामदेव का संबंद बताना है और आपको पता है दोस्तों क्या पता है जल्दी बताओ क्या पता है बोले नामदेव पता है नामदेव का संबंद पता है किस से था तो किस से था तो उत्तर बता दो जरा किस से था सगुन बाद बोले सर छोड़ो इसको मैंने छोड़ दिया नात पंत निर्गोन बाद शूपी मत अब आपको बताना है प्रश्ट किरमांके 128 आपके पास है और बोले नाम देव की बात करते हो बोले सर कि निर्गोन निर्गोन बाद या पर निर्गोन का अब धारा से सम्मन्दित कौन नाम देव ह हैणी कि सी नमबर आपका बिलकुल सही हो जाएगा आपका नाम भी निर्गोन नहीं होना चाहिए निर्गुण है ना मेरा नाम तो बोले सर निर्गुण है गुलई नहीं है कोई इसको याद रखो निर्गुण बाद नाम देओ है ना अंगला परहत सरस धरम नहीं भाई परहत सरस धरम नहीं भाई पंक्ती किस रचनाकार की है प्रश्न किरमां के 139 139 में सबी लोग अंगूटा चला देना लाइक कर देना एक क्लास अपनी रोज 9 बजे होती है और धमा के दार क्लास होती है दोस्तों जिसमें हम याद तो कम करते हैं पढ़ते जादा हैं है ना very good परहत सरस्धरम नहीं भाई एक किसकी है पुलिसर इतनी सरल पूछोगे मैंने कहा सरल भी पढ़ना है सरल भी पढ़ना है तो यह पंक्ति किसकी हो जाएगी 129 का तुलिसी दास क्या हो जाएगा तुलिसी दास है ना यह तुलिसी दास है दोस्तों आपको पता है यह तुलिसी दास है बही तुलिसी दास है जो मुर्दा पर बैठकर रदी को पार कर जाते हैं ये बही तुलसी दास हैं दोस्तों जो साप को रस्ती समझ कर और एक मंजल चल जाते हैं ये बही तुलसी दास हैं जिनको बैराग हो गया था तुलसी को बैराग हुआ है राम राम एह जान की है ना ये तुलसी दास जी को याद किस काबधारा के अंतरगत मूर्ती पूजा और अवतारबाद का बिरोध किया गया, यह आपको चेहन करना, 130 का अंसर क्या हो जाएगा, सभी लोग बताएंगे उत्तर को चेहन करना है, किस काबधारा के अंतरगत मूर्ती पूजा और अवतारबाद, यानि कि मूर्ती पूजा और मूर्ती पूजा यानि कि नराकार ब्रह्मा, नराकार ब्रह्मा आपको बतेश्वरी, मूर्ती पूजा का बिरोध किया गया, अवतारबाद का बिरोध किया गया, यानि कि नराकार के प्रबर्तन निराकार ब्रह्मा को मानने वाले थे तो कौन थे? 130, confused नहीं हो ना आपने पढ़ा होगा कि जर जो संत काबधारा के कभी थे संत काबधारा थे हैना संत काबधारा के कभी थे कभीर आदी थे ये निराकार ब्रह्मा पर विस्वास करते थे, निराकार ब्रह्मा को मानते थे, ये मूर्ती पूजा के ब्रोधी थे, ये ना, इन्होंने कहा था कि काकड़ पातर पूज कर, ये ना, एक पंक्ती बहुत बढ़िया कबीर ने दी थी, ये ना, तो मूर्ती पूजा के ब्रोधी विवाय पूर्व समाज निर्पेक्ष स्वचंद प्रेम का निरूपन किया गया है वक्ति काल की अंतरगत किस काबधारा में विवाय पूर्व समाज निर्पेक्ष स्वचंद प्रेम का निरूपन किया गया यानिकी 131 का अंसर 131 आपने देखा होगा दोस्तों कि सूपी काब दारा में इस्वर को पतनी के रूप में देखा गया आपने देखा होगा पड़ा होगा कि जिस प्रकार से एक प्रेमी का अपनी प्रेमी का के रूप में दोस्तों जिस प्रकार से प्रेम होता है और जिस प्रकार से मिलने की भावना होती है उसी प्रकार से उन्होंने इस्वर कि प्रिती देखा कि एक व्यक्ति को बैसा बनना चाहिए जैसा एक प्रेमी होता है है ना बैसे ही उसकी इतनी लालसा होनी चाहिए इसवर से मिलने की है ना तो इतनी अगर लालसा होगी तो निस्चिती इसवर सामने खड़े आकर खड़े हो जाएंगे है ना ऐसा सोचा है किसंसा देखा है किसने ऐसा बताया है किसने सुपी काब धारा में तुलशीदास या फिर मीरा भाई कशन गीता बली का रचेता कौन माना जाता है कमेंट में बता दो मेरे प्यारे भाईयो सौनू सिंग जी हरियोम जी हैना रीना चौधरी सुमन जी कपिल देव यादव जी कपिल देव साक्षात यहां आ गए हैं किरकेट खेलने बहुत बढ़िया कष्ण गीता वली का रचेता कौन है 132 और 132 का जो उत्तर हो जाएगा बोली सर एक कष्ण गीता वली भी ब्रज भासा की रचना है हैना मत समझना की सूरदास की है कुछ लोग लगा देंगे सूरदास देखते कौन कौन लगा रहा है सूरदास हम भी तो देखें हैना कुछ लोग मीरा बाई लगा रहे हैं और बताओ और कौन लगा रहा है कुछ ल सूर्दास को काट दो, नंद दास को काट दो, यहाँ पर मीरा भाई ये बेकल्प भी काट दो और तुल्ची दास आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, करशन गीता बली तुल्ची दास जी की रचना है, यहाँ पर कन्फ्यूज होते हैं बहुत सारे लोग, बोले करशन लीला कर जीक दो, अनिता जी ने सूर्दास बता दिया, बहुत बढ़िया, हैना, यह सूर्दुल्ची दास की रचना करशन गीता बली, हैना, कॉमन सेंस लगा लेती है, करशन काब धारा के कभी तो सूर्दास थे, इसलिए जूर्दास की रचना हो जाएगी, क्यों लगाते हो कॉम पंग्ती किसकी है या लक्टी अरुकामर या पर राजति हूं पुरकोत जिडारो ये पंग्ती बतानी है इस पंग्ती का चैन करना है और उत्तर क्या हो जाएगा उत्तर प्रश्न किर्मा के 133 133 का उत्तर या लक्टी अरुकामर या पर राजति हूं आपने देखा होगा दोस प्रिकार से क्या बनाते हैं ऐसे करके एक मठकी बन गई ऐसी ऐसी मठकी बन गई ए मठकी है ना इसको कैसे ऐसे लटका दिया जाता है ऐसे लटका दिया जाता तो अब क्या इसमें क्या है पुलिसर इसमें रस है रस खान या माखन है ना इसमें क्या है माखन है औरे क्या है लक्टी या लक्टी या लटकी कर लो लटकी या लटकी या रुकामरिया पर राज तिहूं पुर को तजडारे लटकी मतलब क्या लटकी है वो लिसर माखन की माखन की ये जो गगर्या है लटकी है तो ये माखन यानि की रस खान इसमें क्या है रस है रस तो रस खान की ये पं और भारतेंदु जी की एक पंक्ती है वो बता दे ना रसकान के बारे में जल्दी किसको याद है जल्दी बताओ भारतेंदु जी की एक पंक्ती जो हमेशा पूछी जाती है रसकान के बारे में उन्होंने कहा था उत्तर बताओ जल्दी मलेक मोहमद जायसी की रचना पदमाब किस भासा में हैं? खड़ी बोली, राजिस्थानी अबदी या फिर ब्रज भासा? किस भासा में हैं? है ना, इन हरी जनन हिंदुवन पर क्या बुलते हैं? इन मुसल्मान हरी जनन पर लाखो हिंदु बारिये हैं ना, इपंक्ती कहीती ना, भारते हिंदुजी ने आपको पता होगा, बहुत बढ़िया, मलिक मुहम्बा जाइसी की रचना पदमाबत किस भासा में हैं? किस भासा में खड़ी बोली? पूर भी हिंदी की बोली मान जाती है, पूर भी हिंदी है ना, इसको याद रखे लेना, मीरा भाई की भक्ती किस भाव की है मीरा भाई की भक्ती मीरा भाई आ गई है ना ये मीरा भाई कुण थी राग गोविंद रचना इन्हों ने लिखी थी है ना और दोस्तों इन्होंने नर्सी जी को मायरो राग गोविंद की इनकी रचनाय मानी जाती है मीरा भाई है ना और दोस्तों इन्होंने लिखी थी गीत गोविंद की ठीका भी इन्होंने लिखी थी गीत गोविंद की ठीका राग गोविंद है नरसी जी को मायरो और दोस्तों ये रचनाए मीरा भाई जी की मानी जाती है मीरा भाई जी कहती, क्या बोलती थी, कि मेरा और न दू जो कोई भक्ती करती थी दोस्तों, दामपत्त भाव भी माना जाता है इनका, और यहां पर माधुर भाव एक कई बार पूचा गया है, माधुर भाव, भी नमबर आपका बिलकुर सही हो जाएगा, मीरा भाई की बी नम बैदेही, पंक्ती तुलशिदास की किस रचना से उधरत है, यह बताना है, किस रचना से ले गई है तुलशिदास की, जाके प्रिये नाराम बैदेही, और 136 का उत्तराप को बताना है, और 36 का जो आंसर हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, जाके प्रिये नाराम बैदेही, राम बैदेही और दोस्तों कितनी बिनाय से पंक्ती कही गई है पुली सर बड़ी बिनाय से बोली गई जाके प्रिये ना राम बैदेही है ना और उत्तर क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा पुली सर ये तो बिनाय पत्री का मेनए पत्री का से ली गई है न ओर हम पत्री का जब लिगते हैं किसी को पत्री का लिगते हैं काय में पत्री का में यह पत्रिका की हो जाएगी, बिने पत्रिका, यानि C नंबर आपका बिलकु सही होगा, C, हैना, C, C हो जाएगा, इन में से किस कभी को ब्रज कोकिल कहा जाता है, ब्रज कोकिल, यानि की 137, ब्रज कोकिल किसे कहा जाता है, जल्दी से बताना है, बिमलेस जी, अंजुरानी जी ससी सिंग जी और जिन भी साथियों ने दोस्तों अभी तक एड़ीशन नहीं लिया है वो एड़ीशन जरूर लेने ना हैना सेल्फ इस्टडी के लासेस एप डाउनलोड कर लो एड़ीशन ले लो बड़िया तरीके से टीजीटी पीजीटी भी आपका आने वाला है हैना जल्दी आएगा और जल्दी आपका पेपर होगा LT बाले हो, NET बाले हो, TET बाले हो, कोई भी हो, हिंदी साहित को घोर के पीना है, काई में है ना, घोर कर पीना है जिंदी साहित को, तो Selfish Study के लासे इसमें आ जाओ, दोस्तों पता भी नहीं चलेगा, 137 का उत्तर हो जाएगा, बोली सर, ब्रेज कोकिल की बात करते हो, तो सत्य नारान कभी रतन, सत्य नारान कभी रतन को कहा जाता है, ब्रेज कोकिल, और बोली सर, मैतल कोकिल भी कहा जाता है, किसी को, तो मैंने कहा, हाँ, मैतल कोकिल भी कहा जाता है, किसे, विद्यापती को, विद्यापती को मैतल कोकिल, ब्रेज कोकिल कहा जाता है, सत्य नारान कभी कोकेल, मैथिल, कोकेल, बिद्या, पती इनको याद रख लिना है संत साहित में सबसे अधिक पंडित कभी कौन थे, एक कोस्चन भी कई बार आया सबसे पढ़े लेखे कौन थे सबसे पंडित कौन थे, स्रंगार रसके ब्रोधी कौन थे, जल्दी से बताओ प्रश्न किरमां के 138 138 का उत्तर 138 का उत्तर संत साहित में सबसे अधिक पंडित कौन थे, हैना सबसे जादा पढ़े लेके कौन थे स्रंगार रसके ब्रोधी कौन थे मैंने तो कई बार पढ़ा है कि सुन्दर लोगों को सजने की जरूरत नहीं होती हैना, सजने की जरूरत नहीं होती मतलब स्रंगार की जरूरत नहीं होती तो तर इसका क्या होsanएगा क्या होsanएगा, संत साहित में सबसे अधिक पंडित, बिद्धवान हैना, पड़े लेके, स्रंगार रसके ब्रोधी, माने जाते हैं सुन्दर दास और सुन्दर से आया सुन्दर और सुन्दर को सजने की जवुरत नहीं होती यानि कि स्रंगार की जवुरत नहीं होती तो इनने बिरोध कर दिया बोले मुझे तो स्रंगार की जवुरत ही नहीं है याना बिरोध कर दो ताकि हमसे कोई जाना सुन्दर ना लगे है याना ऐसे त प्रश्ठी कर्मांग 149, 149 का आंसर क्या हूजाएगा? दुलहन गाबहूं मंगला चार उत्तर बताना है, उत्तर क्या हूजाएगा? माही जी, बिनीता जी, हना, और ग्याने इस सर्मा जी, सबी लोगों को 149 का जब चैन करने के लिए बोला, बोले सर दुलहनी गाबहु मंगला चार एपंक्ती तो किसकी है एपंक्ती तो किसकी है जल्दी बताओ 149 और 149 का आपने बिल्कुल सही चैन किया बोले सर बी नमबर में टिक लगा दो मैंने का ठीक है टिक लगा दी रहे हैं आपका उत्तर चला जाता है बी की और कबीर दास क किनी की बी नमबर कबीर दास है न वो अपन को याद आ जाता जब कबीर की बात करते हैं तो पोती पड़पड़ जगमुआ पंडित भयाना कोई राम चैत मानस में कितने कांड हैं जल्दी से बताओ और राम चैत मानस के कांड क्रम बद्द जल्दी जल्दी से बता देना ल रामचेट मानस में कितने कानड है? आपने बता दिया, साथ कानड मैंने मान लिया, ठीक है, अब आप लोग बता दो, कि रामचेट मानस के, जो कानड हैं, वो करमबद जल्दी बताओ, कौन बता पारा है? सबसे पहले, हम भी तो देखें, कौन कितनी गहराई से पढ़ रहा है है ना जल्दी बताओ राम चैट मानस में सर्ग तो ठीक है वो तो है अपने कांड सात कांड है और उत्तर क्या हो जाएगा प्रस्टन किर्मा के 140 का आपका हो जाएगा क्या साथ डी नंबर हो गया दी नंबर हो गया पुरिसर राम चाहिए तुम्हारा साथ लेकर चलती है, हम साथ, साथ लेकर चलती है तू साथ कांड हो जाएंगे, ठीक है, ओके, बिलकुल शाहिए है, लेकिन अभी तक किसी ने नहीं बताया है ना, और, कोई नहीं बताएगा क्या इसके, बताओ जल्दी से कौन बता रहा है, बाल अयुद्ध्या, अरंड सुन्दर, लंका उत्तर, बहुत बढ़िया, प्रदीप पंत जी, वेरिगोड, बहुत बढ़िया, बढ़िया, बिल्कुल शही है, संत्रा में आदव जी, बहुत बढ़िया, इस साथ कांड है और बिल्कुल शही है, बाल, अयुद्ध्या, अरंड, किसकंदा, सुन्दरकांड, लंका कांड और उत्तरकांड, गुंजा जी, बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने लगबग बता दिया है, बहुत बहुत धन्नवाद, आप लोगों का बड़ा उपकार किया, आप लोगों ने, मानुस्त प्रेम, भयव, बे, कुंटी, पंक्ती, किस कभी की है, किस कभी की है, सुस्मा जी, एक तरपाठी, नभीन दी, सरस्वती जी, हैना, अंसियादो जी, आप लोगों को ठीक है, गाली अब आँगे बड़ रही है, मनुस्त प्रेम, भयव, बे, कुंटी, किस की, एक पंक्ती किस की है, एक सो एक तालीस में, एक पंक्ती किस की है, राम जी, अकबल यादाओ का पिल देओ जी ने भी बता दिया है, बहुत बढ़िया, हैना, दार्सु, सुस्मा, डाक्टर बंदना जी, अब एक सो एक तालीस पे आ जाते हैं, एक सो एक तालीस, मानुस प्रेम, भाईव, बे, कुंटी, पंक्ती किस कभी की रचना है, तो रिसी दास, मंजन, मलिक मुहम्मद, जायसी, या फिर कुतुबन की, किस की माने जाती है, मानुस प्रेम, भाईव, बे, कुंटी, और एक सो एक तालीस में, एक सो एक तालीस में, मोले सर प्रियम की बात किये है किसने सूपी काबधारा के कभियों में प्रमुक मान जाते हैं कौन J.C मानुस प्रियम भायू बेकुंट जाओगे अपन बोलते हैं बेकुंट जाओगी सीधे भगवाइन की पूझा करोगे तो सीधे बेकूंट पतर जाओगे इंपंक्तियों को यसे भी याद करना रिती काल को स्रंगार काल की संग्या देने बाले बिद्धवान कौन है इस स्रंगार काल भी कनफ्यूज करता है कुछ लोग अभी चक्कर में पढ़ेते बोले सर आरंबेकाल और प्रारंबेकाल प्रारंबेकाल और आरंबेकाल क्या चक्कर है मैंने कहा मिस्र बंदू आरंब से साथ में रहे तो इनको बोल दो आरंबेकाल और जब हम कोई भी चीज प्रारंब करते हैं तो स्री गड़ेस बोलते हैं स्री गड़ेस करो तो इसको बोल दो प्रारंबिक काल तो इसको याद रखो आदी काल को आरंबिक काल कहा मिस्र बंधु ने प्रारंबिक काल कहा गड़पती चंद्रगुप्त ने और जब option में गड़पती भी ने होए और आरंभेक या प्रारंभेक पूचा जाए तो मिस्र बंदू लगा देना और रिती काल को संगार काल की क्योंकि दोस्तों कई पुस्तकों में प्रारंभेक काल मिस्र बंदू और गड़पती दोनों भी लिखा है कि दोनों ने और कभी पूचा जाए कि प्रारंभिक काल किस ने कहा, किस ने कहा, तो अगर गड़पती चंद्र आफसन में ना हो, तो मिस्र बंदू लगा देना, संकोच नहीं करना, है ना, रीती काल को स्रंगार काल की संग्या देने बाले बिद्वान कौन है, तो बोलिसर स्रंगार की बा करते हैं, कहा कि लोग करते हैं, मातर आपके सहर के लोग तो नहीं करते, पुलिसर हमारे भारत बस के लोग करते हैं स्रंगार, ऐसा नहीं है, स्रंगार तो बिस्तु के लोग करते हैं, तो स्रंगार काल कौन बोलेगा, बिस्तुनात बोलेंगे कि मिस्तु के लोग करते हैं, इसलिए उत्तर क्या हो जाएगा स्टी नमबर है ना इसको याद रखो मिस्रबंधू अलंकृत काल कहा ओर मिस्रबंधू ने कहा क्या अलंकृत काल कहा है ना ये भी याद रख लेना कटिन काब का प्रेथ किस कभी को कहा जाता है, ये बताओ, कटिन काब का प्रेथ, कटिन काब का प्रेथ, क्या है, उत्तर बताना 143, और 143 में, जो आपका बिलकुल सही हो जाए, उसी पर टिक करना है, कटिन काब का प्रेथ किसे कहा जाता है, टिक कर देना दोस्तों अपन को क प्राइब है, बोली सर कठिन की बात करें, तो केस की बात बहुत कठिन है, हैना केसों को समालना बहुत कठिन है, चार-पांच बार यही ना देखते हो, फिर केसों में थोड़ा सा कंगी अंगी फेरा, हैना तो केस को समालना क्या है, बड़ा कठिन है, केस को समालना क्या है, कथन है कि नहीं है बहुत कथन है तो इसको याद रखेएना बोले केश को समबालना बहुत कथन है बेरे बस की बात नहीं कथन तो कथन काब का पर सिर्ट केसफ़ ठीके इसको याद रखो आंगे के कभी रीजा है तो कभी cancellी नहीं तो 144 144 यानि की 144 में उत्तर आपको चेंग करना और उत्तर आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा, आगे के कभी रीज हैं तो कभी ताई नहीं तो रादी का कनहाई सुमरें को बहानो, उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर बताना है RC मलक जी, मिनी पांडे, तनू जी, फ्रस्न किरमां क के 144 ही तो पूँचा है, 144 पूँच लिया तो आप लोग सान्त हो गए, पुलिसर बेकारी दास में टिक कर दो, बेकारी दास की ये पंग्ती है, याद रख लेना, आंगे के कभी रेज़ाईं तो कभी ताई, ना तो रादी का कनाई, ये सुमिरन को बहानो है ना, बेकारी दास में टिक लगा देना, यादि की बी नंबर आपका सही हो जाएगा, बी नंबर बेकारी दास अनिता जी, बी नंबर सही है, अंगला है, कौन सी रचना, मती राम की, मती राम, मती राम की बताना है, कौन सी रचना, मती राम की है, है ना, उत्तर बताओ, 145, मती राम की बताना ललत मती होनी चाहिए आपकी याद रखो मती राम ललत मती राम है ना हाँ मती राम बेरिगोड साना मबर मोहित औ मोरे कबित बनाबत है ना एपंक्ती कभी कोन है करो इसको जल्दी से बताओ किसकी है लोग है लागी कबित बनाबत है तो आपको पता है पोली सर घनानंद की बात मत करो इनको बहुत बेयोग था ना और ये बेयोग में इन्होंने पूरी रचनाई की है कभी बन जाओ कभी बनना है तो पहले बेयोग को धारन करो कभी बनना है तो बेयोग को धारन करो एक विसाय मिल जाता है और विसाय जिन जहां मिला तो मान के चलो की फिर कभी ता रुकती नहीं है कभी की लेखनी नहीं रुकती फिर नरंतर लिखता जाता है कितना लिखता है कभी तरी उसी के बार प्रेम क्या के बारे में फिर ऐसा हुआ उनकी याद में हुआ फिर बिछुड़ गए ऐसा हुआ आज भी याद आती है इस सारी चीज़ें आती हैं कभीयों को जब ये बियोगी बन जाती है है ना लोग हेलागी कबित बनाबत मोही तो मोरे कबित बनाबत है ना तो मोही तो मोरे कबित बनाबत एक घनानंद की है घनानंद है ना और दोस्तो इनका नाम के इनका कौनती सी इसकलता इसकलता इनकी बहुत ही चर्चित रचना मानी जाती है इसकलता है और एक रचना है इस इसके नामा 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 इस ये बोधा नाम पड़ गया तो इसक नामा बोधा इसक लता घनानंद ठीक है ये घनानंद साब है इनको याद रखेंगे अंगला है सुजान चरित किसकी रचना है 147 का बताना है ठीक है प्रश्ने किरमांग 147 का घनानंद ठाक और सूधन या फिर बोधा है ना अपन ने पढ़ा था ना बोले सर सुजान को सूजन है सुजान को का है सूजन पढ़ी थी अपन ने क्या से याद की थी सुजान को सूजन है सुजान को का है सूजन है ना सूजन चड़ जाती ना बोली सर हमारे उंगली में सूजन है ऐसे ही करो सूजान को सूजन है सूजान को क्या है सूजन तो सूजान चरित के रचनाकार कौन होंगे घानानंद लगाओगे क्या लगा दिया ना बहुत सारे लोगों ने ये ये नहीं लगाना मेरे भाईयों सुजान को यहाँ घंहा अनंद नहीं है यहाँ सूजण है सूजण को सूजण चरेट सूदन पड़ना है ऐसा कि याद रहे याद रहे दोस्तों क्या है अपन ने पड़ा बोली सर सुजान चरित तो सुजान को क्या है सूजन तो सूधन कभी की रचना है इसको नहीं भूला सूधन की सूजान को सूजन है यहना कभी कुल कल्प तरू किसकी रचना है कभी कुल कल्प तरू बताना ह पुलिसर ने चैन कहिया था, बहुत अच्छे से मैंने आपको बताया था दोस्तों, क्या बताया था, पुलिसर अपने अपने कुल की सब को चिंता रहती है, है ना, एक दोस्तों आपका जो कुल है वो तरू के समान होता है, तरू, है ना, आपने देखते हैं, कि तरू एक ब् कुल की चिंता करोगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा कुल और कभी कुल को कुल की चिंता है कभी को कुल की चिंता है हमें भी कुल की चिंता है ठीक है तो आ नमबर कभी कुल कल्पतरू चिंता मनी रीती मुक्त कभी कुण है रीती मुक्त आपको पता है दोस्तों कि आचार विश्वुनात ने आपने पड़ा होगा आचार विश्वुनात ने रीती काल को सरंगार काल कहा लेकिन इन्होंने रीती काल को तीन भागों में बाटा ये कभी याद रख ले ना आपसे पूचा जाएगा कि रीती काल को रीती बद्ध रीती सिद्ध और रीती मोक्त तीन अब धाराओं में किसने बाटा, तो बता देना विस्तुनात ने, विस्तुनात ने रीती काल को स्रंगार काल कहा, बिल्कुर शाई है, रीती काल को तीन भागों में बाटा किसने, विस्तुनात ने, रीती मुक्त, रीती सिद्धो, रीती मुक्त, विस्तुनात ने ही बाटा है ध्यान रखना है ना बिस्तुनातने और रीती मुक्त कभी कौन है तो बोले सरकेसा उदास तो नहीं है वेकारी दास भी नहीं है चिंता मानी भी नहीं है तो कौन है रीती मुक्त गहनानंद गहनानंद है गहनानंद इसको याद रखनी नहीं रीती मुक्त माने जाते हैं है ना रीती मुक्त घनानंद ठीक है आपका बी नम्बर मिल्कुँ सही है अमिय हला हल मदभरे सुईत स्याम रतनार जियत मरत जुक जुक परत जेही चितवत एक बार तो यहां पर क्या आ गया अमिय आ गया पुलिसर अमिय से अमिया ले लो या फिर अमरत ले लो है ना या पिर आम चोटा चोटा रहता अमिया का रस बहुत अच्छा लगता है अमिया का रस अच्छा लगता है तो यहां अमिय को पकड़ लेना अमिय मतलब सुधा से लिया गया बाकि अमिय मतलब अमिया अमिया चोटी चोटी आम जब चोटा रहता उसे अमिया बोलते हैं और अमिया का तो अमिया के रस की बात करो अब तो अमिया के रस की बात करो तो रसलीन अमिया की रस है ना बना लेते ना वो बनाते अमिया का रस भरता बनाया और वो क्या बोलते उसको पना पना बोली सर भरतो अमिया को पना बना दो तो अमिया का रस, तो बी नमबर आपका रसलीन बिलकुर सही हो जाएगा, रसलीन, रस खान नहीं रसलीन, रसलीन, अमिया का रसलीन, इसको रसलीन बोलना है, ठीक है, और निम्नलकित गरंतों में कौन सा गरंत है, छंद बिबेचन से संबंद नहीं है, छंद बिबेचन से बिबेचन से संबंद गरंत कौन सा नहीं माना जाता बन 50 बन का हमें चेन करना और 159 में जब पूचा गया तो उत्तर लगा देना चंद बिबेचन दो तो आपको पता है कि चंद जो रीती मुक्त कभी थे रीती मुक्त कभी थे इन्होंने ब्रह में बेद नामें काब यानि कि जिनमें चंदों का किसी भी प्रकार से क्या नहीं था किसी भी प्रकार से कोई बंधन नहीं था है ना वो था दोस्तों क्या चंद से मुक्त है और चंदों के विबेचन से संबंद नहीं है यानि बोल दो सर ब्रह बारीस कौन सी नहीं है ब्रह बारीस याद रखो ब लक्षमान नहीं, लक्षन गरंध नहीं लेका तो किसने नहीं लेका। आकना टेस्स सीरीज में बो दिया जाएगा एड़ीशन है ना और हिंदी साहित के दोस्तों इस कोर्स में आप भी एड़ीशन ले सकते हैं मस्ती से पड़ सकते हैं और याद कर सकते हिंदी साहित को कभी अगर इंटरेस्ट ना आया हुं इसाहित में तो आजाना सेल्प स्टड आपको बताएं दोस्तों भूसन कभी एक मात्रह से कभी थे रीतिकाल में जिन्होंने बीर रस्प्रधान रचनाई की थी और भूसन के बाद जो राष्टिय काबधारा में नंबर आता है वो आता है दिनकर जी का किसका दिनकर रामधारी से दिनकर ये भी याद रख लेना रा ये आपको बताना रिती काल के किस कभी में बहुत बढ़िया प्रस्न है 153 वा प्रस्न है उत्तर भी आपको चेन करना है और वो कौन सा यह सा कभी है जिनोंने रितु वरनन भी किया जिनोंने प्रिकृति चित्रन भी किया है वो कौन सा यह सा कभी है दोस्तों हैना जल्दी से बताओ उत्तर क्या हो जाएगा है ना अर्शदीब जी 153 और 153 का उत्तर जो हो जाएगा रीति काल के किस कभी में भक्ती और स्रंगार भक्ती और स्रंगार बताना है का समन वयात्मक योग है समन वयात्मक योग है तो वो कौनसा है कौनसा है सेनापती सेनापती यानि कि आपका जो ए नंबर है सेनापती सेनापती इसको याद रख लेना भक्ती और स्रंगार का समन वे आत्म की योग है सेनापती सेनापती यानि कि आपका जो आ नंबर है वो बिलकुल सही हो जाएगा शेना पती बिलकुर सही हो जाएगा, ठीक है आपका ये नमबर बिलकुर सही हो जाएगा अंगला क्वस्चन है अंबूरे बूरे लाइक ये अंगूटा नहीं मतलब अंगूटा दबा कर जाना है अब एक चीज बताना दोस्तो आप लोग बिहारी और बिहार समझते हैं बिहार क्या समझते हो बिहार मतलब बोले सर एक बिहार राज्य है हैना बिहार मतलब एक चीज और होता है यहां से यहां जाना मतलब यहां से हम कहां जा रहे हैं यहां पर जा रहे हैं तो अपन बोलते कि बो तो यहां से बिहार कर गए बिहार कर गए मतलब यहां से चले गए हैना तो बिहार करना मतलब होता है चले गए तो यहाँ पर बोई चीज बताई गई है कि अन बूडे बूडे तरें, तरें मतलब अपने बोलते हैं तर जाओगे, मतलब यहाँ से चले जाओगे, बिहार कर जाओगे, तो यह पंक्ति किसकी होगी, बिहारी की की ठाकुर की, बिहारी, बोले सर बिहार, बिहारी मतलब बिहा कि थोड़ा सा ही अपन को कौमन सेंस लगाना है ठीक है इसको याद रख लिना और até मन्लब होता है कि मैं गूमना भिरमन करना या एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाना इस प्रीकार से तो अन्हड बुरे त्रें तो का बिल्कुर सहीं हो जाएगा बगेली बोली का संबंध किस उप भासा से है बगेली को संबंध वताना है जल्दी से उत्थर हो जाएगा बगेली फूर्वी हिंदी के रहных भाट पहरी तूर्ण हो जाएगा से लिए प्लादि przy आप क्लें के पड़ी को जाइब कि राज भासा बनाने का निव्क रूप कि रूप में निर्धारत किया गया बर्स 1955 में गठित प्रथम राजभास आयोग की अध्यक्ष थे कई बार पूछा गया है प्रथम राजभास आयोग की अध्यक्ष कौन थे तो आपको बता दें कि बीजी खेर थे कौन थे बीजी खेर आप इससे आपसे लगा सकते हैं बीजी खेर जब अध्यक्ष बने तो अनों ने का अन जो विदेशी भासा उनकी खेर नहीं रहेगी हमारी राज भासा हिंदी ही चलेगी तो बीजी खेर प्रतम अध्यक्ष थे राज भासायों के आगे है भारतिय संबिधान की आठवी अनुसुची में सामिल भासाओं की है टोटल बाइस कितनी है बाइस है अनुसुची में भासाओं हिंदी की आधी जनिनी किसको कहा जाता है बहुत सरल प्रिशन है लेकिन कई बार पूछा गया है तो हिंदी की आधी जनिनी है संस्क्रिट ठीक है आठवा विश्व हिंदी संबेलन 2007 ECB में आयो जन इस्टल था है कई बार पूछा गया 2007 का वैसे और भी संबेलन 2007 का सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कहां पर हुआ था आपको बता दे कि जो आठवा विश्व हिंदी संबेलन 2007 में हुगा वैं निवयर्क में हुआ था ठीक है निमनी लिखित में से कौन भारोपी ये परिवार की भास नहीं है भारोपी ये परिवार की आपको बहसा बताना है कौन सी नहीं है तो आपको बता दे कि मराठी गुजराती तो है हिंदी तो है मले आलम नहीं है ठीक है वाकि मराठी गुजराती और हिंदी भारोपी परिवार की भास है हिंदी दिवस कम मनाया जाता है वेरी वेरी जल्दी से comment करें तो और प्रिष्ण बसेंदे हैं तो लाइक जरू करो गोंदा सितंबर को हिन्दी दिवस मनाये जाता हैire तो बिकास की द्रश्टी इस प्राकृत की पुरुकारी नवस्था का नाम क्या हैं ञाकी पूरुकारी निवस्था का सही योग में है पस्चमी हिन्दी की दो बोलियों का सही योग में बताना है कौन सा है पस्चमी हिन्दी के अंतरगरत आती है तो तो अब यह पन ने पढ़ी थी पूरवी हिंदी की है ब्रज बगेली यflower नी है छतिस गड़ी बांगरु यflower नी है हाँ खड़ी बोली यो बिन्देली ये क्या है पस्चमी हिंदी की है खड़ी बोली हिंदी बुंदेली अर्ध मागधी अपरण से विक्सित बोली है अर्ध मागधी अपरण से कौन सी बोली विक्सित हुई तो अर्ध मागधी अपरण से बगहिली विक्सित हुई है ठीक है दोस्तों आगे देखते हैं थोड़ा अंसर देखे जाते हैं आगे बढ़ते हैं बहुत महत्पूर्ण प्रश्णा गया बैरिवेर याई एंपी कई वाल लोग पूछा गया इसमें कन्फुजों के गल्ती करके आए है आपको बताना है देव नागरी लिपी का सही क्रम तो मैंने बता है सबसे पहले जो लिपी आई थी वह कौन सी थी ब्राम्मी लिपी आई ब्यानी से देव नागरी इस प्रकार से भासा की सबसे छोटी काई क्या है? बिलकुल भी कंफ्यूजों नहीं होना है भासा की सबसे छोटी काई बर्ण है सब्दमक कर दे ना बर्ण है अच्छ्छर, द्वनी, ठीक है इनको ее क्य कहते है बरण माला कहते हैं, बरण माला किसकी समूई को कहेंगे, तो बरण माला कहेंगे बरणों के बिवस्तिस समूई को, याद रखीगा, बरणों के बिवस्तिस समूई को क्या कहते हैं, बरण माला, बिलकुल याद रखी बिवस्तिस समूई, यह तो बरणों के संकलन करके आजाओ नहीं पूरे option देखना है निम्न वैसे कंठ धोनिया है तो पहले ही आपको पिछले वीडियो जो प्रक्टिस सेट करा है तो बता चुके हैंगे पूरा काबर्ग कैसा है कंठ है तो का और खा कैसी हो जाएगी कंठ धोनिया और चारल स्थान कंठ हो जाएगा इस्तान के आधारपा बताई की मूर्धन बैंजन कौन से हैं कंठोगा मूर्धा से बूले जाने वाले आपको बैंजन बताना है तो डाव डाव ठीक है निम्नि लिखित में, ऐसे अलप्राण कॉनकोन से है, तो हमने बताया था एक तीन ओपाँच का, खा गागा, इंगा वजाएगा इस विकास से आप लगा सकते हैं । आप देख लें, एक तीन शो भाठीक ब, एक तीन तीन बनेरापन, किसमें दिया है तीन, पाच अलप्राण, दो और चार महाप्राण, पूरे वीडियो आपको देखने हो, तो यूटूब पर हमारे Top 50 Study यूटूब चैनल की प्ले लिस्ट में जाएं, वहाँ पर लगफ़क 25 तीस वीडियो और इन्दी व्याकरल की अफ्लोड है, आप जा करके देख सकते हैं, क्या हो जाएगा, ना सिक्त हो जाएगा, ना से उच्चारण होता है, ए आई बर्ण क्या कहलाते हैं, ए और आई, जल्दी से बता दें, ए आई क्या कहलाते हैं, धुनिया, हाँ, कौन पहले उत्तर देता हैं, हम देखते हैं, तो ए और जो आई हैं, कंठ तालू, संस्कित मे बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएंगे तो आप वो भी देख सकते हैं हिंदी बर्ड माला में एंएवित कौन से है बिल्कुल एंएवित करी पारे जो कहलाते हैं जो सवरों के बाद आते हैं बैंजनों के पहले आते हैं आयोगबाह कहलाते हैं और अम और आहा कैसे हैं आयोगबाह है ठीक है इस वकार से आगे देखते हैं अच्छे लग रहा है वापस तो लाइक जरू करना निमने वैसे बताईए किस सब्द में दुट्वेंजन है दुट्वेंजन कई बार पूछा गया है कौन से सब्द में है तो आपको बताते हैं कि दुट्वेंजन किस में है दिल्ली में क्यों ला और ला लग दो बेंजन एक साथ एक आधा एक पूरा ऐसा आजा तो उससे दुट्वेंजन समाझ लेना ठीक है एक से होना चाहिए सब्द में सासा साहा कौन से बेंजन है कई वार बता चुके बिलक दोनियां बतानी है कई बार पूछी गई है आज एक खा और गाई कैसी है नवीन विक्सित दोनियां है कि अबने मैंसे कौन सा घोस बारण है घोस जल्ली जो बता दें घोस हाँ बिलकुस सही जो यहाँ पर इसमें दिया हुगा है घोस बरण के अंतर गत उसका उत्तर हो जाएगा कौन सा अमानक बरण है अमानक बरण आपको बताना है जल्दी से बता दें कौन सा हो जाएगा हाँ बिलकुस सही भा कैसा है अमानक बरण है दोस्तो लाइक जरू करें अभी तक वीडियो को ना किया हो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आगे शेयर जरू का अग लिया है तो कोट्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो यह आपका वैल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है ठीक है तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes ठीक है यह प्ले स्टोर में आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे